राम राम जी, Kushal Gyan चैनल में आपका स्वागत है। मैं इस वीडियो में आपको ऐसे लेकर Z तक की शॉर्टकट की के बारे में बताऊंगा और उन computer shortcut की का प्रयोग किस प्रकार से करते हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में उदाहरण सहित बताऊंगा। यदि आप कंप्यूटर सीखते हैं या सीखते भी नहीं हैं तो मैं आपको कंप्यूटर की वह शॉर्टकट की के बारे में बताऊंगा जिनका प्रयोग कंप्यूटर चलाने के लिए सबसे अधिक प्रयोग होता है, जिनको सीखना बहुत सरल है। चलो आइए जानते हैं। Ctrl A सबसे पहले आप ये समझे कि ये कंट्रोल का बटन कीबोर्ड पर कौन सा होता है। कीबोर्ड के बाई साइड सबसे नीचे जिस बटन पर कंट्रोल लिखा होता है, जैसा आप वीडियो में देख रहे होंगे, इस बटन को ही कंट्रोल बटन कहते हैं। Ctrl अ दोनों बटन को एक साथ दबाने से एक या एक से अधिक किसी भी फाइल, फोल्डर, टेक्स्ट, शब्दों को आदि को सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी इस शॉर्टकट की से सारा डाटा को सेलेक्ट करते हैं। कंट्रोल बी से टेक्स्ट को बोल्ड यानी लिखे हुए शब्दों को थोड़ा मोटा करते हैं। कंट्रोल सी से सेलेक्ट टेक्स्ट, फाइल, फोल्डर को कॉपी करते हैं, यानी सिलेक्ट डाटा को कॉपी करते हैं, यानी किसी भी डेटा का डुप्लीकेट बनाने के प्रोसेस को कॉपी कहा जाता है। जैसे कि ये टेक्स्ट है, इसके जैसा ही और टेक्स्ट बनाने के लिए पहले इसे सेलेक्ट करेंगे। कीबोर्ड में कंट्रोल सी बटन दबाएंगे। अब ये कॉपी हो जाएगा। कहीं भी इस टेक्स्ट को जो डाटा कॉपी किया था उसे लाने के लिए कीबोर्ड में कंट्रोल वी बटन दबाएंगे, वह वहां आ जाएगा। कंट्रोल ई से सेलेक्ट टेक्स्ट को सेंटर यानी बीच में लाते हैं। कंट्रोल एफ से डॉक्यूमेंट में किसी शब्द को फाइंड करने यानी खोजने के लिए प्रयोग करते हैं। कंट्रोल एच से ms word में find and replace dialog box खोलने के लिए इस शॉर्टकट की का उपयोग करें। कंट्रोल जी से ms word में गो टू डायलॉग बॉक्स खोलते हैं। किसी दूसरे पेज पर जाने के लिए यहाँ उस पेज का नंबर डाले, यह उसी नंबर के पेज पर पहुंचा देगा। कंट्रोल आई से सेलेक्ट टेक्स्ट को इटैलिक करने यानी तिरछे करते हैं।
कंट्रोल जे से सेलेक्ट पैराग्राफ को जस्टिफाई करते हैं। जस्टिफाई करने का अर्थ है कि आप अपने पैराग्राफ की सभी लाइनों के कोनों को दोनों ओर से बराबर समान करते हैं। कंट्रोल के से किसी भी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में हाइपरलिंक इंसर्ट करने यानी हाइपरलिंक देने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे आप कोई सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करते हैं, एक लिंक भेजते हैं, उसी प्रकार से ये भी एक लिंक बना देता है। जिस शब्द में लिंक ऐड करना है पहले उसे सेलेक्ट करें। कीबोर्ड में कंट्रोल के बटन दबाएं। उस लिंक पर क्लिक करने पर क्या खुले यानी ओपन हो, फाइल, फोल्डर, पिक्चर आदि वह यहाँ पर चुनें। अब ओके पर क्लिक कर देना है। अब उस लिंक पर कंट्रोल बटन दबाकर उस लिंक पर क्लिक करें। वह फाइल अपने आप खुल जाएगी। कंट्रोल एल से सेलेक्ट पैराग्राफ की सभी लाइनों को बाई यानी लेफ्ट साइड में एक सीध में लाते हैं। कंट्रोल एन से नया प्रोजेक्ट बनाते हैं। किसी भी सॉफ्टवेयर में एक नई डॉक्यूमेंट फाइल पेज खोलते हैं। कंट्रोल ओ से पहले से सेव फाइल को ओपन खोलते हैं। कंट्रोल पी से किसी डॉक्यूमेंट या पेज को प्रिंट करते हैं। कंट्रोल आर से सेलेक्ट पैराग्राफ की सभी लाइनों को राइट साइड में एक सार एक सीध में लाने के लिए इस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल एस से किसी भी सॉफ्टवेयर में फाइल को सेव करते हैं। यहाँ पर अपनी फाइल का नाम लिखना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब आपकी फाइल सेव हो जाएगी। कंट्रोल टी ब्राउजर में नया टैब खोलने के लिए प्रयोग करते हैं। कंट्रोल यू से सिलेक्टेड टेक्स्ट के नीचे लाइन अंडरलाइन लाते हैं। कंट्रोल वी से कॉपी किए गए टेक्स्ट को पेस्ट करते हैं। कंट्रोल डब्ल्यू से ब्राउज़र और वर्ड प्रोसेसर में खुले हुए टैब विंडो को बंद करते हैं। कंट्रोल एक्स से सेलेक्ट डॉक्यूमेंट, फाइल, फोल्डर और टेक्स्ट को उनके स्थान से कट करते हैं और जहां उन्हें ले जाकर छोड़ना है वहां की बोर्ड में कंट्रोल वी बटन दबाते हैं। कंट्रोल डी से फॉन्ट डायलॉग को ओपन यानी फॉन्ट डायलॉग को खोलते हैं।
कंट्रोल Z से अंडू करने के लिए अंडू फंक्शन का अर्थ है कि एक स्टेप पीछे आना, यानी पिछली स्थिति में जाना। जैसे आप कोई टेक्स्ट शब्द डिलीट कर देते हैं तो उस डिलीट किए हुए विषय वस्तु को वापस लाने के लिए हम कंप्यूटर में कंट्रोल Z shortcut की का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल वाई से रीडू करते हैं। रेडू का अर्थ है एक स्टेप आगे जाना, यानी अगली स्थिति में जाना, जो कंट्रोल Z से डिलीट किए हुए टेक्स्ट को वापस लाए थे। यदि आप चाहते हैं वापस आए टेक्स्ट को दोबारा से डिलीट करना तो कीबोर्ड में कंट्रोल वाई बटन दबाएंगे।